नेशनल यूनियन ओफ जर्नलिस्ट एन यूजे इकाई सुजानपुर द्वारा करोना काल में बहतरिन सेवाएं देने बाले उच अधिकारियों मीडिया कर्मियों के साथ सामाजिक सिंसाओं को प्रशस्ति पत्र देकर समानित किया गया उपमंडल अधिकारी कारेले में एक साथारन कारेकरम के ताहट नेशनल यूनियन ओफ जर्नलिस्ट इकाई सुजानपुर के प्रधान राकेश कटोच एवम कारेकारनी सदस्य ने भाग लिया सबसे पहले उपमंडल अधिकारी शिल्पी बेक्टा को प्रशस्ति पत्र देकर समानित किया गया नहीं प्रशस्ति पत्र देकर उपमंडल अधिकारी ने समानित किया इसके साथ नगरपर्शत अधिकारी संजी कुमार खन विकास अधिकारी एवम सहायक आयक स्वाती डोगरत थानब्रभारी सुभार्ष सास्त्री खन स्वास्तिय अधिकारी रमेश चंद्र ओस्टी सैनिक इनने बात करते हुए कहा कि उनके द्वारे जो ये सराहनी कारे किया जा रहा है बेकाविले तारीफ है इसके साथ ही उनने अपने संदेश में लोगों से आवान क्या कि अभी करोना काल खत्म नहीं हुआ है नियमों की नियमित पालना करें ताकि आप और आपका प्रिबार स से लड़ रहे हैं मैं इस मंच से यही लोगों से अनुनाय विनय करना चाहूंगी कि साब्धान रहें सुरक्षित रहें सोशल डिस्टेंसिंग मास और हाईजीन ये जरूरी चीज़े हैं इनको फॉलो करें धन्यवाद इस दुरान डिशा फाउंडेशन के महासरचिव रमन व्लेंटियों ने काम दिया है तो उसके लिए उन्होंने उनको समानित किया है और मैं आपके माद्यों से ये संदेश देना चाहूंगा आम जनतागों की अभी भी करोना का कहर जो है हमारे से अपर मंदगा रहा है तो सानिटाइशन और सोशल डिस्टेंसिंग का पूरा-प जिला इकाई सदस्तिय गोरब जैन ने अपने संबोधन के साथ की उन्होंने इस इकाई के बारे में विस्त्रित जानकारी दी और यहां पहुंचे अधिकारियों को स्वागत किया National Union of Generalists द्वारा सुजानपूर के सभी कोरोना युधाओं को सम्मानित करने के लिए यूनियन द्वारा एक कारे कमकायों जिन किया जा रहा है जिसमें सुजानपूर के सभी दिखारियों प्रेस कलब के सदस्यों जिन्होंने करोना महमारी के दोरान जन्ता की से वाकी है उनको सम्मानित किया जा रहा है इस कड़ी में अभी तक SDM सुजानपूर, नगर परशद अध्यक्ष, नगर संजव कुमार और इसके लावा BMO और अन्य अधिकारियों को भी समानित किया जा रहा है इस कड़ी में आज सुजानपूर में हम ये कारेकर्म कायोजन कर रहे हैं जिसमें की उन करोना युधाओं को हमने समानित करने का कारेकर्म रखा है हम उनकी सेवाओं को याद करते हुए आज ये कारेकर्म कर रहे हैं इस कड़ी में हम सभी करोनाई धाओं को समानित कर रहे हैं